ये बस इस चीज़ को दर्शाता है कि आज क्या स्थिती आ गई है पूरे देश की कि ये जनता का दुरभाग्य है कि ये सरकार बनी हुई है जो कि रोज नए गोटाले का एक रिकॉर्ड बनाती है अब ये तो किसी से नहीं छिपा हुआ कि सरकार में जो रेट टेपीजम है वो कितना बढ़ गया है एक पॉलसी जो है conceptualize हो किया और उसको implement होने तक कितने वर्ष लग जाते हैं एक छोटे project clearance होने के लिए कितने वर्ष लग जाते हैं आप बताइए कि हम लोगों ने अपनी power capacity कितनी आइड की पिछले 8 साल में हम लोगों ने कितने roads जो हैं उनका निर्मान किया जो इंडिये की सरकार में जिस गती से होता था उसकी 5% भी गती से नहीं हो रहा है हरीश जी के पास कुछ कहते हैं वो Congress leadership कुछ कह रही है एक मंत्री कुछ कह रहा है तो ये कोई समन्वाए नहीं है तो आप अपने घर में भी तो देखिए आप दूसरे के ऊपर आक्षेब लगाने से पहले अपना घर तो सही कर लीजे अप अपनी सरकार की बात करें ना आप हमको सरकार में आने दीजे हम समन्वाए दिखा देगे आप तो विपक्ष में भी एक मत कर पा रहे हैं आप अपका उपिनियन हो सकता है आप उपिनियन के लिए इंटाइटिल्ड है पर मैं ये कह रहा हूँ कि आप सरकार में रहे आपने क्या डिलिवर किया आप सरकार में रहे आपने क्या डिलिवर किया जनता प्रशन पूछेगी आपसे हम थोड़ी सरकार में हैं अगर हम सरकार में आ जाएंगे तो हम इन प्रशनों का जवाब देंगे और जहां जहां भ करेक्ट करने का निवेदन है कि जो भाजपा की नकारात्मक राज नीती है जो पिछले कुछ समय से जिस प्रकार से देश के अंदर माहौल क्रियेट किया गया है माहौल बनाया गया है जिस प्रकार से आप कल तक ब्रश्टाचार 2G के उपर कहते थे वही कैट की रिपोर्ट आ अपने आप को रिप्ट करें प्रमाणू जो उपर इनों ने विरोध प्रिया है हुसे और मजूद बनाने का प्रियास है। इस देश के अंदर दूजरा माहूर पैदा किया जाए जो कि नखारा कुछी का हो और इस देश के अंदर पूजी का गोटाला जो है उसकी इन लिगालेटी सुप्रीम कोट ने इस देश के अंदर पूजी का गोटाला जो कॉंटम अफलो से वो सुप्रीम कोट अपना जवाब तो दे सिना साब बिल्कुल मैं आपका यह प्रश्ण आगे कर देता हूँ यहाँ पर प्रफिसर शिराम खरना से लिए और आप सो बार जूट बोल रहे हैं तब भी कोई सच नहीं मान रहा है रतन टाटा कह रहे हैं पूरी पूरा देश कह रहा है कि कॉंग्रेस जूट बोल रही है अब प्रफिसर शिराम खरना सवाल यह है शुकला जी अगर डिबेट को कंड़क्ट करना है तो आप सब को बोलने का मौका दें अगर मैं बोलना हूँ यह बीच में इंटरजेक्ट करते रहेंगे तो मेरी को कोई बात नहीं हो पाएगी बोले बोले सेना साब बोले आप बो अब यह पता नहीं किस कौन रिटायर्ड ओफिसर जिसको कॉंग्रेस ने कुछ इंफ्लूएंस कर लिया वो कुछ इधर उधर की बात कर रहा है तो पता नहीं है क्या उसकी दुखाई दे रहें लगता है कि यह कोई रिटायर्ड ओफिसर को अगया उसको देख लिशेंगे मैं तो अपने भाई की जो कॉंग्रेस से हमारे भाई आये हैं जी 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 अरे टूजी का आउक्षन तो आप ही लोगों ने जान बुझ के जो है उसको ऐसा आप लोगों ने उसको इस तरह का एपसर्ड बना दिया यही तो आप लोग अपना पॉइंट प्रूफ करने के लि यह बात तो तहा है कि एक मिलिस्टर को जेल में जाना पड़ा तो हमको सरकार में आने वांचला चल रहा है तो मुकतमे का फैसला आने और उसकी बिल्कुल प्रतिक्षा की जा रही पूरा देश कर रहा है तो वैसल खरना पूरा देश कर रहा है और इस गलत बात है देखे establish करते हैं उसके बाद सब लोग बोलें कि दुबारा हो इसका कोई अर्थ नहीं होता है यह बात तो है उपर के investment को जल्दी जल्दी उसकी प्रोसेस पूरा करने के लिए इन्हें पता नहीं है हरिश जी जो है तो इसका बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं वो जो उन्हों ने दो हजार नौ में जो स्पेक्ट्रम का जो बंदर बाट किया उसका प्राइस दो हजार एक का रखा सिना साब और भी और भी relevant बात करते हैं और इस सुप्रीम कोट की सारी findings है आपका ले सुप्रीम कोट का judgment पढ़ ले और उसके बाद आगे कुछ कहें तो जी घुटाले से अलग घटके अभी अब वरतमान सिधी पर बात करते हैं नेशनल इंवेस्मेंट बोट की बात हो रही है और वो एक हजार करोड रुपए से ज्यादा के इंवेस्मेंट पर सरकार को एक अलग बोट बनाने की ज़रुद पढ़ रही है तो आखिर ऐसा क् पोजिटेव और कंस्रक्टिव स्टेप है जियग कि जब एन्वानमेंटल ख्लियरंसे की तो इसमें क्या बुरी बात है तो अच्छी बात ए डिने प्रोफेसर dieser क्रणा इसका मतलब यह ए कि सरकार बात को स्विकार कर कर रही है कि हां investment के मामले में यह procedure जो चीजें उसमें hurdles सारं रे हैं hotels कि you know ढरे है meining में जो आ रहे हैं जो आ रहे हैं कचेरियों के intervention से वो आ रहे हैं गलत licensing से वो आ रहे हैं mining के scandal से करनाटका में जो mining scandal हुआ बीजेपी की government के नीचे हुआ गवा में हुआ गवा में अभी भी चल रहा है Supreme Court ने intervene किया इसके अलावा environmental clearances है उनको opposition में चुरोती देते हैं या NGOs चुरोती देते हैं तो इस सारे कारणों से environmental clearances कौन नहीं देता है यही बात तो रतन जाटा क्या रहे हैं कि इतना time नहीं लेना है अगर investment board बनाने से एक छतरशाय बन जाएगी जिसमें single window पर सभी clearances आ जाएगे तो क्या बुरी बात है इसमें यह तो criticism के बात नहीं है यह तो welcome करना चाहिए चाहिए रतन जाटा शिकायत करें या ना करें आपको लगता है कि सब कुछ ठीक चल रहा है नहीं मैं जी करने की प्रयास तो है अगर मैं तो उस किति में नहीं हूँ मैं तो power के बार चल पड़ा नहीं रहा हूँ कि जो देखूं और बदनामी करना शुरू कर दू यह तो विरोत बक्स का काम है वो करें यह उसका काम है लेकिन political statements आ रहे हैं और हम आपको दिखाते हैं कि रतन टाटा के इस बयान के बाद कैसे कैसे राजवितिक बयान बादी शुरू ही फिर बयास को शुरू करते हैं टाटा एक ऐसा नाम जिसकी बुनियाद पर दुनिया भर में भारतियों दियोगों को पहचान मिली आज वही टाटा अपने ही देश की आर्थिक नीतियों पर सवाल उठा रहे हैं देश के एक बड़े कारोबारी के द्वारा सवालों का खड़ा करना था कि FDA की जीप के जश्न में डूबी सरकार की नींद खुली और मनमोहन सरकार की नीकियों के वे गुनगान करने लगी तो क्या ऐसे में देश का बला हो पाएगा यही एक बड़ा सवाल है पूज़ा जी बहुत समझदार बेकती हैं और वे किसी तरह से प्रजातंतरी विवस्ता के बड़ाएगा